नमस्कार, सुप्रभात। सुर्खियों में आज बात एक बार फिर अखबारों के पन्ने पर छपे प्रदेश की बड़ी खबरों की। शुरुआत करेंगे शनिवार को हुए विश्व के सबसे बड़े टीकाकरण अभियान की। झारखंड समेत देश भर में कल कोरोना से बचाव के लिए टीकाकरण की शुरुआत हुई। राज्य के कुल 48 केंद्रों पर कल टीका लगाया गया। रांची के सदर अस्पताल में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने टीकाकरण अभियान का शुभारंभ किया। यहाँ सबसे पहले सदर अस्पताल में कार्यरत सफ़ाई कर्मी मरियम गुड़िया को पहला टीका दिया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि लंबे दौर तक चलने वाली कोरोना महामारी के बीच ये कोरोना वैक्सीन वरदान की तरह आई है। उन्होंने कहा कि एक समय था जब राज्य को कोरोना जाँच के लिए दूसरे राज्यों पर निर्भर रहना पड़ता था, लेकिन अब झारखंड जाँच में अग्रणी राज्यों में शामिल है। सीएम ने कहा कि वैक्सीनेशन केंद्रों की संख्या अधिक होना कोई उपलब्धि नहीं है। उपलब्धि इस बात में होगी कि सभी सेंटर सुचारू रूप से संचालित हों। इस बीच पूरे राज्य में चले टीकाकरण अभियान के दौरान कहीं भी किसी को टीका लगने से कोई परेशानी नहीं हुई। पहले दिन 3119 स्वास्थ्य कर्मियों को टीका लगाया गया। अब 28 दिन बाद दूसरी डोज दी जाएगी। बढ़ते हैं दूसरी खबर की ओर। शनिवार को रांची पहुँचे केंद्रीय पेट्रोलियम प्राकृतिक गैस एवं इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को विरोध का सामना करना पड़ा। प्रदेश एनएसयूआई, यूथ कांग्रेस और महिला कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने श्री प्रधान को काले झंडे दिखाए और जमकर नारेबाजी की। ये कार्यकर्ता एयरपोर्ट रोड पर विरोध प्रदर्शन को लेकर पहले से ही काला झंडा, सिलेंडर व पोस्टर बैनर लेकर खड़े थे। पुलिस ने यहाँ पहुंचकर काला झंडा, सिलेंडर व पोस्टर बैनर जब्त किया। इसके बाद फिर से झंडा मांगकर विरोध प्रदर्शन किया गया। इस दौरान पुलिस व कांग्रेस कार्यकर्ताओं के बीच नोकझोंक भी हुई। एनएसयूआई के प्रदेश उपाध्यक्ष इंद्रजीत सिंह ने आरोप लगाया कि भाजयुमो के लोगों ने लाठी डंडे से कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर हमला किया। वहीं पुलिस इस पूरे मामले के दौरान मूक दर्शक बनी रही। अगली खबर पंद्रह दिन से चल रहे पंचायती राज लेखालिपिक और जूनियर इंजीनियरों के आंदोलन की। रांची में पंचायती राज लेखालिपिक और जूनियर इंजीनियरों ने अपनी मांगों को लेकर शनिवार को सड़क जाम कर दिया। धरने पर बैठे ये आंदोलनकारी दोपहर लगभग एक बजे हाथों में बैनर लेकर नारेबाजी करते हुए झारखंड मंत्रालय की ओर जाने लगे। इसे देखते हुए जगन्नाथपुर पुलिस ने एचईसी गेट को बंद कर दिया। आंदोलनकारी गेट को जबरन खोलने पर आमादा थे, जबकि पुलिस गेट को बंद कर दूसरी ओर मुस्तैद थी। इसी बीच कुछ प्रदर्शनकारी बैरिकेडिंग के दूसरी तरफ़ पहुँच गए, जिन्हें रोकने के लिए पुलिस ने बल का प्रयोग किया। मामले की जानकारी पाकर पुलिस अधिकारी धरना स्थल पर पहुँचे और धरना दे रहे कर्मियों से बातचीत कर उन्हें समझाया। उन्होंने कहा कि उनकी बात मंत्री और सरकार तक पहुँचा दी जाएगी। हालाँकि थोड़ी देर बाद आंदोलनकारियों को समझाकर फिर प्रदर्शन स्थल पर भेजा गया। उधर मामले की जानकारी मिलने पर विधायक इरफान अंसारी व विधायक उमाशंकर अकेला प्रदर्शन स्थल पर आंदोलनकारियों से मिलने पहुँचे। दोनों नेताओं ने आंदोलनकारियों को आश्वासन दिया कि उनकी मांगों को विभागीय मंत्री के समक्ष रखा जाएगा। समस्या का जल्द से जल्द समाधान करने का भी प्रयास किया जाएगा।
आपको बता दें कि इन कर्मचारियों का आंदोलन पिछले पंद्रह दिन से जारी है। अब रुख करते हैं अगली खबर का। Xavier Institute of Social Services में शनिवार को उनसठवें दीक्षांत समारोह का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत ग्रेजुएशन प्रोसेशन से हुई। विद्यार्थियों को वर्चुअल मोड पर डिग्री दी गई। इस समारोह में 2018-20 सत्र के 304 विद्यार्थियों को डिग्री दी गई। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बतौर मुख्य अतिथि पहुँचे। उन्होंने इस मौके पर कहा कि परिवर्तनशील जीवन में युवाओं को उनका शैक्षणिक अनुभव नई ऊंचाइयों को हासिल करने में मदद करेगी। कोरोना काल में युवाओं ने समाज के प्रत्येक क्षेत्र में बदलाव की जरूरत को समझा होगा। इन छात्रों को इससे सीख लेकर समाज के लिए स्मार्ट मैनेजमेंट को तैयार करने की ज़िम्मेदारी लेनी होगी। उन्होंने कहा कि देश को आज स्मार्ट मैनेजमेंट की ज़रूरत है। अब बात रांची की। रांची ज़िले के सभी अंचलों में शनिवार को भूमि विवाद समाधान दिवस का आयोजन किया गया। इसमें संबंधित अंचल अधिकारी, थाना प्रभारी, अंचल निरीक्षक एवं राजस्व उप निरीक्षक शामिल हुए। इसमें संबंधित अंचल अधिकारी, थाना प्रभारी, अंचल निरीक्षक एवं राजस्व उप निरीक्षक शामिल हुए। इसमें ज़्यादातर मामले जबरन दखल का प्रयास, ज़मीन मापी संबंधी विवाद, आपसी बंटवारा विवाद व दोहरी जमाबंदी से जुड़े हुए थे। इस दौरान दो आवेदन आए, जिसमें से एक सौ छियासी मामलों का निष्पादन तुरंत कर दिया गया और बाकी के सतहत्तर पर कार्रवाई शुरू हो गई है। तो सुर्खियों में आज इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए Jharkhand Updates के साथ।